To PhD jobs and admission. So आज के इस वीडियो में हम IGNOU PhD entrance examination के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड MCQs, यानी ऐसे MCQs जो जनरली आपके इग्नू में पूछे ही जाते हैं और हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर ऐसे क्वेश्चन जो जनरली एग्जामिनर के फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं, एग्जामिनर उन क्वेश्चंस को बार बार रिपीट करता है, उन्हीं कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो, याद रखना है Research Methodology आपके पेपर का 50% वेटेज होता है, 50 MCQs आपको Research Methodology से एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। तो आपको अच्छे तरीके से सारे MCQs को देख लेना है। आपके जो भी डाउट्स है, आपके जो भी क्वेश्चंस है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। उसी के साथ साथ जैसे कि आपको पता है Research Methodology के लिए आपका पेपर वन होता है, हर एक स्टूडेंट्स के लिए कॉमन होता है। जिस भी सब्जेक्ट में आप पीएचडी करोगे तो आपके लिए research methodology is common for all. तो इसीलिए हमने आपके लिए एक पेड व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है और उसी के साथ साथ आपको हम Research Methodology का कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करते हैं। आपको रिसर्च प्रपोजल, आपको रिपोर्ट किस तरीके से लिखना है, रिसर्च के बाद के स्टेप्स, आपको किस तरीके से आपके पीएचडी में किस तरीके से आपको आ, सारे स्टेप्स फॉलो करना है, सारे गाइडलाइंस हम आपको यहाँ पर हमारे कोर्स में प्रोवाइड करते हैं। तो आपको जल्द से जल्द हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करना है या फिर आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो, जिसके लिए लिंक हम आपको comment section as well as description box में भी प्रोवाइड करते हैं। So that's it and let's begin with today's lecture. So MCQ start करने से पहले मैं आपको बता दूं कि डीयू यूनिवर्सिटी के PhD Entrance Examination में टोटल आपको 50 MCQs पूछा जाता है। 50 MCQs जो होता है आपको उसमें एक क्वेश्चन जो होता है, एक MCQs जो होता है 4 मार्क के लिए होता है। तो उस तरीके से आपका टोटल पेपर 200 मार्क्स का होता है, जिसमें 100 मार्क्स आपका Research Methodology पर बेस्ड होता है और रिमेनिंग 100 आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है। तो 100 मार्क्स फॉर Research Methodology आपको पूछा जाएगा। सो Research Methodology के लिए आ, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर हम आपको कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं और आपको एग्जामिनेशन में भी सिर्फ एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम 100 मार्क्स आपको एग्जामिनेशन में लेकर आना ही है। तो मैं आपको बता दूं, हमारे कोर्स के थ्रू आप इजीली पासिंग मार्क्स स्कोर कर सकते हो, यानी 100 में से 85 टू 90 मार्क्स तक आपको आ, हम गारंटी के साथ कहते हैं कि आपको एग्जाम में आ सकता है। हमारा ये 90% गारंटीड कोर्स है, जिसमें जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, हम आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं जो कि थियोरी MCQs दोनों वीडियो लेक्चर्स है, मॉक टेस्ट है, टोटल 10 मॉक टेस्ट है। Then उसके बाद नोट्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं एंड 1500 प्लस रिवीजन MCQs PDF. और ये जो सारा कोर्स है आपको दोनों लैंग्वेज में देखने मिलेगा, Hindi as well as in English. तो काफी, जैसे कि मैंने आपको कहा, 90% हमारा जो कोर्स है वो हमारा जो है टेस्टेबल कोर्स है। 90% स्टूडेंट्स हमारा हर टाइम सारे जो यूनिवर्सिटी के लिए होता है 90% एंड अबव रिजल्ट होता है। तो याद रखना है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। आपके एग्जामिनेशन की भी डेट रिलीज हो चुकी है।
तो आपको जल्द से जल्द हमारे कोर्स को परचेस करना है। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है उस पर WhatsApp के थ्रू आपको हमें कॉन्टैक्ट करना है, या फिर आप हमारे App के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो, जिसके लिए लिंक मैंने आपके साथ नीचे comment section as well as description box में भी शेयर कर रखा है। So that's it and let's begin with the MCQs. First question, is the respondent male or female? This question is related to which one of the following types of data measurement scales? इस क्वेश्चन में हमें ये बताया गया कि एक क्वेश्चनर प्रोवाइड किया रिस्पोंडेंट को और एक क्वेश्चन पूछा गया उसमें कि रिस्पोंडेंट जो है मेल है या फिर फीमेल है। सो, ये क्वेश्चन कौन से type of data measurement scale में लाई करेगा, हमें ये फाइंड आउट करना है। So remember data measurement scale के फोर टाइप्स होते हैं। सो, आपको इस शॉर्ट फॉर्म से याद रखना है NOER, N for nominal, O for ordinal, I for interval and R for ratio. Nominal scale of measurement में आप क्या करते हो, चीजों को, कोई भी थिंग्स को, किसी भी ऑब्जेक्ट को उनके कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स के बेसिस पर डिवाइड कर लेते हो। देन ऑर्डिनल स्केल क्या होता है, ऑर्डिनल स्केल में आप नॉमिनल की तरह आप नॉमिनल का ही स्केल ऑफ मेजरमेंट के उसके कैरेक्टरिस्टिक्स फॉलो करेंगे, मतलब जो भी ऑब्जेक्ट है उनको उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर डिवाइड कर लोगे, एज वेल एज आपके पास जो भी थिंग्स है, जो भी ऑब्जेक्ट है उनको आप एक ऑर्डर दोगे। देन इंटरवल में आप सेम ऑर्डिनल के कैरेक्टरिस्टिक्स फाइंड करोगे, बट इंटरवल में आपके पास जो भी नंबर्स होते हैं आप उनको एक इक्वल इंटरवल्स में बांट दोगे। एंड इंटरवल में जीरो का कोई मीनिंग नहीं होता है, इंटरवल में आपका जीरो आर्बिट्री होता है। एंड रेशो में सारे स्केल्स ऑफ मेजरमेंट का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, बट रेशो में आपका जो जीरो होता है उसका कुछ ना कुछ मीनिंग होता है। अब इस केस में हमें ये पूछ रहा है कि एक क्वेश्चन प्रोवाइड किया गया रिस्पोंडेंट को, उसमें पूछा गया मेल है या फिर फीमेल है। तो मेल और फीमेल बस आपको इतना ही पूछ रहा है, मतलब यहाँ पर जो मेल है फीमेल है उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर पूछ रहा है आप मेल हो या फिर फीमेल हो। सो कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे जो चीजों को और जो ऑब्जेक्ट को किसी भी थिंग्स को डिवाइड करा जाता है तो वो आपका आता है nominal scale of measurement. Ordinal scale क्यों नहीं आएगा, बिकॉज ऑर्डिनल स्केल जब होता, अगर आपको क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि मेल ज्यादा है फीमेल से, male is greater than female, male is less than female, तब उस केस में आपका जो आंसर होता है तो ऑर्डिनल होता है। और इंटरवल और रेशो तो होगा ही नहीं, बल्कि इंटरवल और रेशो में आपके पास जो भी डेटा होता है जनरली वो नंबर्स के फॉर्म में होता है। सो, इस केस में आपको जो क्वेश्चन गिवन है ये आपका नॉमिनल स्केल ऑफ मेजरमेंट का टाइप ऑफ स्केल में आ जाएगा। So nominal scale of measurement का ये आपका एग्जाम्पल होगा। आपसे बस यहाँ पर पूछ रहे हैं मेल और फीमेल को आप उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर आप डिवाइड कर रहे हो, उनसे पूछ रहे हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा nominal. Next, the purpose of hypothesis testing is to. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि हाइपोथेसिस टेस्टिंग का पर्पस क्या होता है। अब हाइपोथेसिस टेस्टिंग हम क्यों करते हैं, ये देखने के लिए जो हमारी नल हाइपोथेसिस है उसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं और रिजेक्ट कर लेते हैं, दो ही वेज होते हैं। अगर हम हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं तो हम नल हाइपोथेसिस को या तो एक्सेप्ट कर लेते हैं या फिर रिजेक्ट कर लेते हैं। ये दो ही चीज करते हैं जब भी हम हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। तो अब इस क्वेश्चन में हमें कुछ ऑप्शंस गिवन है, उसके थ्रू हम देखते हैं कि हाइपोथेसिस का पर्पस क्या होगा करेक्ट। अब ऑप्शन ए देखते हैं हम, test how far the mean of sample is from zero. हम हाइपोथेसिस टेस्ट इसलिए नहीं करते कि जो हमारा सैंपल का मीन है, सैंपल से हमको जो भी रिजल्ट्स मिल रहे हैं वो जीरो से कितना दूर है, ये देखने के लिए हम हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन सी देखेंगे हम, determine the appropriate value of the significance level. हम सिग्निफिकेंस लेवल को डिटरमाइन करने के लिए भी हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते हैं। अब सिग्निफिकेंस लेवल क्या होता है? सिग्निफिकेंस लेवल वो होता है जब भी आप हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हो तो आप आपके जो रिजल्ट है उसमें कुछ एरर अलाउ अलाउ करते हो। अब मान लीजिए आपने आपका जो सिग्निफिकेंस लेवल है वो आप वन परसेंट रखते हो और या फिर फाइव परसेंट, या तो आप वन परसेंट रखोगे या फिर फाइव परसेंट। अगर आपने आपका सिग्निफिकेंस लेवल वन परसेंट रखा है मतलब आप सिर्फ आपकी स्टडी में एक ही परसेंट एरर को अलाउ करोगे, मतलब आपके जो नाइन्टी नाइन परसेंट जो भी रिजल्ट आएंगे वो सही होंगे। और सिग्निफिकेंस लेवल आपने अगर फाइव परसेंट रख दिया मतलब आप जो आपकी रिसर्च में एरर अलाउ करेंगे वो फाइव परसेंट अलाउ करेंगे, मतलब नाइन्टी फाइव परसेंट आपके जो रिजल्ट आएंगे वो करेक्ट आएंगे। सो, ये डिटरमाइन करने के लिए भी आप हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते हो। सो, यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D, determine the appropriate value of the null hypothesis. Null hypothesis के अप्रोप्रिएट वैल्यू को डिटरमाइन करने के लिए आप हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते, बल्कि ये देखते हो कि नल हाइपोथेसिस को हमको एक्सेप्ट करना है या फिर रिजेक्ट करना है। हम नल हाइपोथेसिस को किसी वैल्यू को डिटरमाइन नहीं करते, आपको याद रखना है किसी वैल्यू को डिटरमाइन नहीं करेंगे नल हाइपोथेसिस की, हम बस ये देखते हैं कि नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करना है फिर रिजेक्ट करना है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B, determine whether the statistical result is significant. मतलब अब मान लीजिए हाइपोथेसिस टेस्ट, हाइपोथेसिस क्या होता है? हाइपोथेसिस इज नथिंग बट एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है जो रिसर्च अपने रिसर्च में अपने गेसेस पर ले डाउन करते हैं और उसको अपने रिसर्च में टेस्ट करते हैं। अब मान लीजिए एक हाइपोथेसिस है कि वाटर अगर इंक्रीज करते हैं तो प्लांट की ग्रोथ भी इंक्रीज होगी, ये मेरी एक हाइपोथेसिस है। अगर मैं प्लांट को वाटर ज्यादा दे रही हूँ तो प्लांट की ग्रोथ भी ज्यादा होगी। अब इससे जो रिजल्ट आ रहे हैं, इससे जो रिजल्ट आएंगे मतलब वो स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट है या नहीं, मैं ये चेक करने के लिए हाइपोथेसिस टेस्ट करते हैं हम। स्टैटिस्टिक स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंस। ओके, हम हाइपोथेसिस टेस्ट इसलिए करते हैं स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंस है या फिर नहीं ये देखने के लिए। अब स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंस का मतलब क्या हो रहा है, आपके जो रिजल्ट हो रहे हैं वो बाय चांस आ रहे हैं या फिर आपका जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, मतलब जो वाटर है, क्या वाटर की वजह से ही ग्रोथ हो रही है या फिर नहीं, आप ये देखते हो। ओके, अगर वाटर की वजह से ग्रोथ हो रही है तो आप क्या करोगे, जो आपकी नल हाइपोथेसिस है उसको रिजेक्ट कर लोगे। अगर वाटर की वजह से ग्रोथ नहीं हो रही है तो आपकी नल हाइपोथेसिस को आप एक्सेप्ट कर लोगे। सो ये हो जाती है आपकी हाइपोथेसिस टेस्टिंग का पर्पस। सो हाइपोथेसिस टेस्टिंग का पर्पस ये होता है कि determine whether a statistical result is significant. So यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। Next, select the wrong statement from the following. इस क्वेश्चन में हमें सैम्पलिंग से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है और हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है। सो वन बाय वन हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A, systematic sampling select the population at regular intervals. तो सिस्टमैटिक सैम्पलिंग में क्या होता है, आप इंटरवल डिसाइड कर लेते हो। आप आपके मान लो कोई पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन में से आप ये डिसाइड कर लोगे कि आपके पास बहुत लार्ज पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन में से मैं हर फिफ्थ पर्सन को सिलेक्ट कर लूंगा और वो मेरा सैंपल बन जाएगा। सो यहाँ पर आप कोई इंटरवल डिसाइड कर लो कि इतने इतने नंबर्स के लोगों को, इतने इतने नंबर्स पर जो भी मेंबर्स आएंगे उनको मैं सिलेक्ट कर लूंगा। तो ये सिस्टमेटिक सैम्पलिंग में आता है और यहाँ पर आपको ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B, the population divided into various subgroups and each subgroup having a representation in a sample design is called stratified sampling. Stratified sampling में आप क्या कर लेते हो, आपकी जो पॉपुलेशन होती है जो कि हेटेरोजेनस पॉपुलेशन होती है, आपकी पॉपुलेशन को आप सब ग्रुप्स में डिवाइड कर लेते हो जो कि आपकी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करती है, और उस ग्रुप्स में डिवाइड करने के बाद उस ग्रुप से आप सैंपल सिलेक्ट कर लेते हो और उस पर आप रिसर्च परफॉर्म करते हो। सो ये आपकी स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग की डेफिनेशन हो गई। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट है। Then option C, the members of population are fairly homogeneous where simple random sampling is used. Yes, यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन सी ये कह रहा है हमें कि सिंपल रैंडम सैम्पलिंग में आप जो पॉपुलेशन में से मेंबर्स सिलेक्ट करते हो तो आपकी जो पॉपुलेशन होगी उस केस में होमोजीनियस होगी। अगर आपकी पॉपुलेशन होमोजीनियस होंगे तो आप सिंपल रैंडम सैम्पलिंग मेथड का यूज करते हो और रैंडमली पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सिलेक्ट कर लेते हो। अगर आपकी पॉपुलेशन हेट्रोजीनियस होगी तो आप स्ट्रेटिफाइड का यूज करोगे। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन सी भी करेक्ट है। Then option D, simple random sampling is not just like drawing a number in a lottery. So आपको याद रखना है ये ऑप्शन जो आपको गिवन है सैम्पलिंग से रिलेटेड ये इनकरेक्ट है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, क्योंकि सिंपल रैंडम सैम्पलिंग में सिंपल रैंडम सैम्पलिंग में आप लॉटरी मेथड की तरह आपके पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सिलेक्ट कर लेते हो। तो सिंपल रैंडम सैम्पलिंग को हम लॉटरी मेथड भी कहते हैं। तो लॉटरी मेथड क्यों कहते हैं, जैसे आपने देखा होगा जब लॉटरी का टिकट लगता है लोगों को तो क्या कैसे करते हैं, लॉटरी मेथड में एक लिस्ट होती है जिसमें मेंबर्स के नेम गिवन होते हैं और उसमें आप रैंडमली किसी भी मेंबर्स को चूज कर लेते हो और उनकी लॉटरी लग जाती है।
उसी तरीके से सिंपल रैंडम सैम्पलिंग में भी आप पॉपुलेशन में से मेंबर्स को डायरेक्टली सिलेक्ट करते हो, मतलब रैंडमली सिलेक्ट करते हो और उस पर स्टडी परफॉर्म करते हो आपकी। सो सिंपल रैंडम सैम्पलिंग को हम लॉटरी मेथड भी कहते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन डी जो है इनकरेक्ट है। सो यहाँ पर आपका, अ, रॉन्ग स्टेटमेंट है रिलेटेड टू सैम्पलिंग। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Simple random sampling is not just like drawing a number in a lottery. Next, population divided into four equal groups of a particular variable group is. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आपने आपकी जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन को आपने फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया। फोर इक्वल ग्रुप्स में आपके आपने पॉपुलेशन को डिवाइड कर दिया। सो उसे हम क्या कहेंगे, क्या उसे हम परसेंटाइल कहेंगे, क्वार्टाइल कहेंगे या फिर डेसाइल कहेंगे। सो यहाँ पर आपकी मान लीजिए कोई पॉपुलेशन थी, आपने उस पॉपुलेशन को फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड ये फोर्थ पार्ट। चार पार्ट में आपने उसको डिवाइड कर दिया। तो चार पार्ट में आपने आपकी पॉपुलेशन को अगर डिवाइड कर दिया तो उसे हम कहेंगे क्वार्टाइल। क्वार्टाइल का ही मतलब होता है फोर। ओके, क्वार्टाइल का मतलब होता है फोर, कि आपने आपकी पॉपुलेशन को फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, तो उसे हम कहते हैं क्वार्टाइल। परसेंटाइल क्या होता है, अगर आपने आपकी जो पॉपुलेशन है उसको हंड्रेड इक्वल ग्रुप्स में अगर आपने डिवाइड कर लिया तब आप उसे हम कहेंगे परसेंटाइल। परसेंटाइल का मतलब होता है हंड्रेड। डेसाइल, डेसाइल क्या होता है, अगर आपने आपके जो पॉपुलेशन है उसको टेन इक्वल ग्रुप्स में अगर डिवाइड कर लिया तो उसे हम कहेंगे डेसाइल। डेसाइल टेन होता है, क्वार्टाइल फोर होता है और परसेंटाइल हंड्रेड होता है। सो आपने यहाँ पर आपकी जो पॉपुलेशन है उसको फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर लिया, सो उसे हम कहते हैं क्वार्टाइल। सो याद रखना है क्वार्टाइल, क्वार्टाइल का मतलब होता है फोर। सो यहाँ पर फोर इक्वल ग्रुप्स है तो आपने आपकी पॉपुलेशन को फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर लिया तो उसे हम कहेंगे क्वार्टाइल। सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B quartile. Next, Which one of the following is not a part of the basic principles of experimental design? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कौन से ऑप्शन में हमें एक्सपेरिमेंटल डिजाइन के बेसिक प्रिंसिपल गिवन नहीं है। सो वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। सो रिमेंबर आपका जो एक्सपेरिमेंटल डिजाइन का जो, अ, बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं वो होते हैं replication, randomization and local control. अब रेप्लिकेशन क्या होता है कि जो आप जिस टॉपिक पर आप जो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे हैं आप उसको रिप्रोड्यूस कर सको, आप बार-बार वो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर सको। उससे क्या होगा, आप रिजल्ट देखोगे, आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं बार-बार सेम आ रहे हैं या फिर कैसे आ रहे हैं, अगर आप एक्सपेरिमेंट बार-बार परफॉर्म करते हो तो। तो रेप्लिकेशन ये आपके एक्सपेरिमेंटल डिजाइन का बेसिक प्रिंसिपल होता है। देन रैंडमाइजेशन, रैंडमाइजेशन क्या होता है कि जैसे मान लो अगर आप, अ, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में किसी डिसीज है और डिसीज के अगेंस्ट आप ड्रग लॉन्च कर रहे हो, तो आप क्या करोगे इस केस में, आप जो सैंपल सिलेक्ट करोगे आपका वो आप रैंडमली सिलेक्ट करोगे, रैंडमली लोगों को ड्रग देकर देखोगे कि उनकी बॉडी पर वो ड्रग कैसा अफेक्ट दिखा रही है। ओके, आप क्या करोगे, रैंडमली सैंपल्स कैसे सेलेक्ट करोगे, आप हर एक एज ग्रुप के आपके सैंपल में लोगे लोगों को, जैसे यंग है, ओल्ड है, वीमेन है, मेंस, जो भी है सारे लोगों को आप सैंपल्स में आपके ले लोगे और उनको रैंडमली चूज करोगे। सो रैंडमाइजेशन ये भी आपके एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का बेसिक प्रिंसिपल होता है। देन लोकल कंट्रोल, जैसा हमने अभी देखा है कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में रिसर्चर जो एक्सट्रेनियस वेरिएबल होते हैं उनको अपने रिसर्च में कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं ताकि वो डिपेंडेंट वेरिएबल को अफेक्ट ना करे। तो रेप्लिकेशन, रैंडमाइजेशन, लोकल कंट्रोल, ये तीनों भी आपके बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं एक्सपेरिमेंटल डिजाइन के। देन रिडक्शन, रिडक्शन क्या होता है? किसी भी चीज को रिड्यूस करना, किसी भी चीज के इफेक्ट को रिड्यूस करना। जैसे इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट में नॉइज होती है, ओके, नॉइज वगैरह के इफेक्ट को कम करना, रिड्यूस करना, that is known as reduction. जितना हो सके इंस्ट्रूमेंट में जो नॉइज होती है उसके इफेक्ट को मिनिमाइज करना। सो ये आपके एक्सपेरिमेंटल डिजाइन का बेसिक प्रिंसिपल नहीं होता है। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, reduction. Next question, which of the following includes all the physical components of a computer? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कंप्यूटर का फिजिकल कंपोनेंट है। फिजिकल कंपोनेंट मतलब क्या होता है? जिसको आप टच कर सकते हो। सो, ऐसा कंपोनेंट कंप्यूटर का जो फिजिकल होता है उसे हम कहते हैं हार्डवेयर। हार्डवेयर क्या होता है? जैसे आपके माउस, कीबोर्ड, स्क्रीन और सीपीयू। सो ये सारे चीजों को आप टच कर सकते हो, सो उन्हें हम कहते हैं हार्डवेयर। दैट्स वाई आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B malware. Malware क्या होते हैं? जैसे आपके कंप्यूटर में जो वायरसेस होते हैं, जो भी वायरस होते हैं आपके कंप्यूटर में, उन्हें हम कहते हैं मालवेयर। तो ये फिजिकल कंपोनेंट नहीं हो जाएगा आपके कंप्यूटर का। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट है। Then option C software. Software क्या होता है? जो भी प्रोग्राम्स आपके कंप्यूटर में रन होते हैं उन्हें हम कहते हैं सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर भी ये फिजिकल कंपोनेंट नहीं है कंप्यूटर का। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D UPS. UPS क्या होता है? आपको पहले तो यूपीएस का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। यूपीएस का भी फुल फॉर्म आ सकता है एग्जाम में, आपको ये याद रखना है। यूपीएस का फुल फॉर्म होता है अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई। यूपीएस का फुल फॉर्म होता है अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई। सो ये आपके कंप्यूटर को पावर सप्लाई करता है। जैसे इनकेस लाइट चले गई आपकी, सो अगर लाइट चले जाती है सो कंप्यूटर ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। सो ऐसा ना हो इसलिए यूपीएस जो पावर सप्लाई करता है आपके कंप्यूटर को ये लगाया जाता है, जिसकी हेल्प से अगर आपकी लाइट चले जाती है सो ये आपके कंप्यूटर को पावर सप्लाई करता है। सो यूपीएस ये भी आपके फिजिकल कंपोनेंट में नहीं आता है कंप्यूटर के, दैट्स वाई अब आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सो, ऐसा कंपोनेंट जो कंप्यूटर का फिजिकल कंपोनेंट है उसे हम कहते हैं हार्डवेयर। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Next, For better accuracy in research, which of the following should be taken care of? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है, अगर आप रिसर्च कर रहे हो, रिसर्च में किसी टॉपिक पर आप रिसर्च परफॉर्म कर रहे हो, तो आपके जो रिजल्ट आएंगे एक्यूरेट कब आएंगे, आपको क्या करना होगा जब आपके रिजल्ट जो है एक्यूरेट आएंगे। तो वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। Option A, increasing the sample. Yes, आप अगर आप सैंपल्स को आपके इंक्रीज करोगे तो उतना ज़्यादा आपको जो रिजल्ट मिलेगा एक्यूरेट मिलेगा। अब सैंपल्स क्या होता है, जैसे आप पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन में से अगर हंड्रेड मेंबर्स है, हंड्रेड में से आपने समझ लो आपके जो सैंपल्स है उनमें नाइन्टी को नाइन्टी मेंबर्स को सिलेक्ट कर लिया, हंड्रेड में से आपने नाइन्टी लोगों को सिलेक्ट कर लिया, ये आपका सैंपल बन गया और इन नाइन्टी लोगों पर आप रिसर्च परफॉर्म करते हो। तो आपने ज़्यादा सैंपल लिया, जितना ज़्यादा आप सैंपल लोगे उतना एरर कम आने के चांसेस होते हैं, मतलब उतना आपका जो रिजल्ट है, जितना ज़्यादा सैंपल आप लोगे, जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सिलेक्ट करेंगे, उतना ज़्यादा आपके रिजल्ट जो है एक्यूरेट आ जाएंगे। So increasing, increasing the sample size, yes, इसके थ्रू भी आपके जो रिसर्च के रिजल्ट होंगे वो एक्यूरेट आएंगे। Then option B, unbiased data collection. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। आपको अनबायस्ड वे से डेटा को कलेक्ट करना चाहिए, मतलब अब जब जैसे आपने इंटरव्यू परफॉर्म किया, आपने क्वेश्चन परफॉर्म, क्वेश्चन के थ्रू रिस्पॉन्डेंट्स का रिस्पॉन्स लिया, पब्लिक का आप ओपिनियन जानते हो, तो उसमें अगर मान लीजिए आपको नाइन्टी परसेंट ऐसा नाइन्टी परसेंट आपको करेक्ट इंक्वायरी मिल रही है और टेन परसेंट नहीं मिल रही, तो आपको ये टेन परसेंट को इग्नोर नहीं करना है, आपको प्रॉपर मेंशन करना है हर एक चीज़ को जो आ रहा है आपके रिजल्ट। आपको एकदम अनबायस्ड वे से डेटा कलेक्ट करना चाहिए, आपको आपके ओपिनियंस, अपने जजमेंट को आगे रखकर डेटा कलेक्ट नहीं करना चाहिए। सो, अगर आप अनबायस्ड वे से डेटा को कलेक्ट करते हो तो आपके जो रिसर्च के रिजल्ट है वो एक्यूरेट आएंगे। सो, यहाँ पर आपका ऑप्शन ई एंड बी दोनों भी करेक्ट है, दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C, both A and B are correct. Next, which one is not an example of subjective variable. इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि सब्जेक्टिव वेरिएबल का एग्जाम्पल हमें किस ऑप्शन में गिवन नहीं है। अब सब्जेक्टिव वेरिएबल क्या होता है पहले आपको ये पता होना चाहिए। सब्जेक्टिव वेरिएबल वो वेरिएबल होते हैं जिसमें हमारे पास जो भी डेटा अवेलेबल होता है वो नंबर्स के फॉर्म में अवेलेबल नहीं होता है, आपको याद रखना है। सब्जेक्टिव वेरिएबल्स में हमारे पास जो भी डेटा होता है या फिर सब्जेक्टिव वेरिएबल्स में जो भी हमारे पास पार्टिसिपेंट्स से रिलेटेड कुछ भी डेटा होता है वो उनके फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स को बताता है और डिस्क्राइब करता है। सो सब्जेक्टिव वेरिएबल्स में हमारे पास जो भी डेटा होता है वो जनरली नंबर्स के फॉर्म में अवेलेबल नहीं होता है, बल्कि वो किसी के फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स को बताता है। अब वन बाय वन हम ऑप्शंस देखते हैं और देखते हैं कि किस ऑप्शन में हमें सब्जेक्टिव वेरिएबल का एग्जाम्पल गिवन नहीं है। सेक्स, सेक्स क्या होता है, जेंडर, मेल या फिर फीमेल। सो यहाँ पर मेल या फिर फीमेल है तो हमारे पास नंबर्स के फॉर्म में अवेलेबल नहीं है डेटा। अगेन ये आपका सब्जेक्टिव वेरिएबल का एग्जाम्पल होगा। देन रिलीजन, रिलीजन भी आप क्या करोगे, डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन है, रिलीजन को कोई नंबर्स नहीं है, किसी रिलीजन का कोई नंबर नहीं है।
सो यहाँ पर रिलीजन किसी का फीचर बता रहा है कि आप कौन से रिलीजन से हो, तो सब्जेक्टिव वेरिएबल का भी ये एग्जाम्पल हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका option B religion subjective variable का एग्जाम्पल हो जाएगा। देन रेस, रेस क्या होता है कि जनरली फिजिकल ट्रेट्स को बताता है रेस, जैसे किसी के स्किन कलर को कोई ज्यादा डार्क है, कोई फेयर है, किसी का हेयर टेक्सचर, किसी के फेशियल फीचर्स और किसी का आई फॉर्मेशन। सो ये सारे रेस में आता है, जिसमें आप बोलते हैं किसी का फिजिकल ट्रेट्स वो कैसा दिखता है, उसको हम रेस कहते हैं। सो रेस ये भी आपका सब्जेक्टिव वेरिएबल का एग्जाम्पल होता है। Then last is income. Income, आप इनकम को कोई फीचर नहीं होता है, इनकम को आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इनकम नंबर्स के फॉर्म में होती है और ऑलवेज इनकम आपको नंबर्स के फॉर्म में देखने मिलेंगे, किसी की 70,000, 80,000, 90,000। तो यहाँ पर इनकम में आपके पास जो भी डेटा अवेलेबल होता है जनरली नंबर्स के फॉर्म में होता है। सो इनकम आपका ये सब्जेक्टिव वेरिएबल का एग्जाम्पल नहीं होगा। सो यहाँ पर आपका option D is the right answer. Next, type 2 error is also known as. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि टाइप 2 एरर को और हम क्या कहते हैं। सो टाइप 2 एरर होता क्या है, किस तरीके से टाइप 2 एरर ये टर्म, यूज में आया है, इस टर्म का मतलब क्या होता है आपको पहले तो ये पता होना चाहिए। सो, याद रखिएगा, रिसर्चर जब अपनी रिसर्च में हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं, रिसर्चर पहले अपनी रिसर्च में हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। तो रिसर्चर से हाइपोथेसिस को टेस्ट करने में कुछ मिस्टेक्स हो जाती है, सो, उसी मिस्टेक्स को हम कहते हैं एरर्स। सो, उसी तरीके से एरर्स के भी टाइप होते हैं, type 1 error, type 1 error and type 2 error. अब इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि टाइप 2 एरर को और हम क्या कहते हैं। सो, याद रखिएगा टाइप 2 एरर को हम कहते हैं फॉल्स नेगेटिव। अब जैसे, जैसे कि इस टेबल से आपको याद रखना है कि टाइप 1 एंड टाइप 2 एरर क्या होता है और टाइप 1 एरर और टाइप 2 एरर को और हम क्या कहते हैं। तो टाइप 1 एरर कब होता है, जब आपकी नल हाइपोथेसिस ट्रू होती है फिर भी आप उसको रिजेक्ट करते हो, तो वो हो जाती है आपकी टाइप 1 एरर। और टाइप 2 एरर कब अकर होता है, जब आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होती है, फॉल्स होने के बावजूद आप उसको एक्सेप्ट कर लेते हो, तब वो हो जाता है आपका टाइप 2 एरर। ओके, क्लियर। देन अब इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि टाइप 2 एरर कब होता है, क्योंकि टाइप 2 एरर कब होता है, जब आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होती है फिर भी आप उसको एक्सेप्ट करते हो, तब होता है आपका टाइप 2 एरर। तो आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स है, इनकरेक्ट है, मतलब आपकी जो नल हाइपोथेसिस है ये नेगेटिव है और आपने क्या कर लिया यहाँ पर, आपका डिसीजन क्या था, इनकरेक्ट डिसीजन था, आपका डिसीजन रॉन्ग था, मतलब ये ऑलरेडी आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स थी लेकिन फिर भी आपने उसको एक्सेप्ट, एक्सेप्ट कर लिया, तो आपका जो डिसीजन था यहाँ पर ये फॉल्स था, इसीलिए टाइप 2 एरर को हम कहते हैं फॉल्स नेगेटिव। उसी तरीके से टाइप 1 एरर का भी आप देख लीजिए, एग्जाम में type 1 error is also known as, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, तो उस केस में आपका आंसर हो जाएगा फॉल्स पॉजिटिव। अब टाइप 1 एरर को हम फॉल्स पॉजिटिव क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए आपकी जो नल हाइपोथेसिस होती है वो ट्रू होती है, फिर भी आप उसको रिजेक्ट करते हो, तब आपका होता है टाइप वन एरर। सो यहाँ पर आपकी जो नल हाइपोथेसिस है ट्रू है, मतलब ये पॉजिटिव सेंस कर रहा है, आपकी नल हाइपोथेसिस ट्रू है, लेकिन आपने यहाँ पर कैसा डिसीजन ले लिया, इनकरेक्ट डिसीजन ले लिया, फॉल्स डिसीजन ले लिया। ट्रू होने के बाद भी आपने इसको रिजेक्ट कर दिया तो आपका डिसीजन फॉल्स था। तो टाइप वन एरर को हम कहते हैं, टाइप वन एरर को हम कहते हैं false positive, and type two error is also known as false negative. तो ये आपको ये, ये रिलेशन याद रखना है, टाइप वन एरर को और हम क्या कहते हैं एंड टाइप टू एरर को और हम क्या कहते हैं। तो ये एग्जाम में आने के चांसेस है, this is very important question. So type two error is also known as false negative. So यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। Next, the last step of problem formulation is, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन का लास्ट स्टेप क्या होता है। अब प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन के कुछ स्टेप्स होते हैं, जैसे survey, discussion, literature survey. So survey क्या होता है, आप प्रिलिमिनरी सर्वे करवा कर देखते हो कि आपके रिसर्च में क्या हो रहा है। डिस्कशन, आप कुछ डिस्कस करते हो पर्टिकुलर टॉपिक पर, फिर एक प्रॉब्लम, आप एक प्रॉब्लम लेकर आते हो और उसको फॉर्मुलेट करते हो। Then literature survey, literature survey क्या होता है, आप सर्वे देखते हो, सॉरी आप लिटरेचर व्यू देखते हो कि पुराने किस किस टॉपिक पर रिसर्च हुई है, फिर आप जो टॉपिक पर रिसर्च नहीं हुई इसको सेलेक्ट करते हो, उस प्रॉब्लम को फॉर्म करते हो। सो ये सारे आपके स्टार्टिंग के और मिडिल के कुछ स्टेप्स होते हैं प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन के, आपके लास्ट स्टेप नहीं होते। सो यहाँ पर आपका option A, B and C तीनों भी इनकरेक्ट हो जाएंगे और करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, rephrasing the research problem. So आपका रिफ्रेजिंग द रिसर्च प्रॉब्लम ये आपका लास्ट स्टेप होता है। बट एक्चुअल में आपके प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन के कुछ स्टेप्स क्या होते हैं हमें देखना है इस डायग्राम के थ्रू। अब steps of formulation in research problem, research problem में आप प्रॉब्लम को कैसा फॉर्म करते हैं उसके कुछ स्टेप्स इस तरीके से है। फर्स्ट स्टेप में आप आइडेंटिफाई करते हैं ब्रॉड फील्ड और subject area interest to you. आपको जिस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है आप पहले वो सब्जेक्ट चूज कर लेते हो, एक ब्रॉड एरिया चूज कर लेते हो। अब जैसे मैंने एक ब्रॉड एरिया चूज कर लिया साइंस, आप कुछ भी ले सकते हो, science, math, geography, commerce, okay, ये आपने एक ब्रॉड एरिया चूज कर लिया। देन आप उस एरिया को डाइसेक्ट करते हैं इनटू सब एरिया। अब साइंस में मैं ये देखूंगी कि मुझे क्या बायोलॉजी में रिसर्च करनी है, जूलॉजी में, किस में रिसर्च करनी है, मैं ये डिसाइड कर लूंगी। जैसे मैंने डिसाइड कर लिया मुझे बायोलॉजी में रिसर्च करनी है, देन उसके बाद मैं सेलेक्ट कर लूंगी select what is the most interest to you. अब बायोलॉजी में भी मुझे कुछ सब्जेक्ट्स में इंटरेस्ट होगा, मैं अपने इंटरेस्ट के बेसिस पर ही एक प्रॉब्लम को सिलेक्ट कर लूंगी। जैसे बायो में मुझे इंटरेस्ट है ह्यूमन बॉडी पर, ह्यूमन बॉडी पर मैं किसी बोन्स पर स्टडी करूंगी, ह्यूमन बॉडी के कोई बोन्स पर मुझे स्टडी करना है किसी बोन्स पर, तो मेरा इंटरेस्टिंग एरिया हो गया। देन मैं एक क्वेश्चन राइज करूंगी, जैसे मुझे ह्यूमन बॉडी के जो हैंड्स होते हैं, हैंड्स या फिर नीज, उस एरिया के बोन्स पर मुझे स्टडी करनी है। तो ये मेरा रिसर्च क्वेश्चन हो गया। देन उसके बाद फॉर्मुलेट ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव्स आप फॉर्मुलेट करोगे कि आपके जो आप प्रॉब्लम ले रहे हो उसका क्या ऑब्जेक्टिव है। देन उसके बाद एसेस योर ऑब्जेक्टिव्स, एसेस करोगे उसको, आप ऑब्जर्व करोगे, आप एनालाइज करोगे आपके ऑब्जेक्टिव को। देन लास्ट स्टेप आपका आता है डबल चेक, जिसे हम रिफ्रेशिंग भी कहते हैं। डबल चेक में आप क्या करते हो, जैसे मैंने यहाँ पर मैंने कहा था कि मुझे बोन्स पर स्टडी करना है, तो आप ये देखोगे कि रियल लाइफ में क्या आप उस पर कैसे स्टडी करोगे। आप ये देखते हो कि उस कितना टाइम लगने वाला है, कितना कॉस्ट लगेगा, या फिर आप क्या स्केलेटन पर स्टडी करोगे या फिर किसी बॉडी पर स्टडी करोगे, किसी पर्सन के बोन्स पर एक्चुअल में आप कैसे स्टडी कर पाओगे। सो यहाँ पर आप रिफ्रेशिंग करते हो, आप डबल चेक करते हो कि आपको टाइम, कॉस्ट, आप किस तरीके से उस चीज को अवेलेबल कर कर उस प्रॉब्लम को फॉर्म कर दोगे। सो याद रखिएगा, प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन का लास्ट स्टेप होता है रिफ्रेजिंग दी रिसर्च प्रॉब्लम। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। And thank you for watching this video. Good luck with your preparation and see you tomorrow with another video.